नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल में दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी को जरूर दबाईए दोस्तों वास्तू के नुसार घर में देवी देवताओं के चित्र लगाने से सकारात्मकता आती है दोस्तों जिस घर में देवी सक्तियों को सुन्दर्श चित्रों और सवरूपों में इस्थाफित किया जाता है उस इस्तान से कभी भी देवी देवताओं दूर नहीं जाते हैं दोस्तों वास्तू के अनुसार घर में देवी देवताओं के चित्रों को लगाने से सभी प्रेसानिया दूर होती है और घर में सुक सान्ती बनी रहती है दोस्तों घर में तस्वीर को सजाने से पहले कुछ खास बातों पर ध्यान रखना चाहिए घर में रामभक्त हनुमान जी के चित्रपट को सजाने के धेरों लाव है लेकिन उन्हें घर में इस्तान देने से पूर्व कुछ बातों पर ध्यान अवस्य करें अगर आप कहीं कुछ भूल तो नहीं कर रहे हैं दोस्तों हनुमान जी बाल ब्रमचारी माने गए हैं दमपती को इनका चित्र अपने बेर्डरूमे कभी भी भूल कर भी नहीं लगानी चाहिए दोस्तों इस से असुबता बढ़ती है घर के मंदिर में या किसी अन्य पवित्र इस्तान पर इनका चित्रपट सजाएं दोस्तों सही दिसा का ध्यान रखना चाहिए रामभक्ध हनुमान दक्षिन दिसा में हनुमान जी ने अपना सरवादिक बल दिखाया था अर्थात दक्षन दिशा में हनुमान जी के सारे युद्ध हुए थी दोस्तों घरकारियस्तान पर इनका चित्रपट इसी दिशा में सजाना चाहिए जैसे लंका दक्षन में हैं सीता माता है कि खोज दक्षन से प्रारम हुई थी लंका दैन और रामरावन युद्ध भी दक्षन दिशा में ही हुआ था दोस्तों दक्षन दिशा में हनुमान जी विशेश बल्लशाली माने जाते हैं दोस्तों इसी परकार हनुमान जी उत्र दिशा में उनका चित्रपट लगाने से दक्षिन दिशा से आने वाली परतियक नकारात्मक सक्ति को हनुमान जी रोक देते हैं वास्तो नुसार इसे घर में सुक और शमर्दिक का शमावेश होता है दोस्तों दक्षिन दिसा से आने वाली हर बोरी ताकत को हनुमान जी अपने बल पूरवक उसे रोक देते हैं हनुमान जी महाबल साली हैं दोस्तों जिस रूप में हनुमान जी अपनी शक्ति का पर्दशन कर रहे हो दोस्तों जैसे हनुमान जी युद्ध कर रहे हो या किसी भी ऐसा चित्र जिसमें हनुमान जी अपनी सक्ति का परदिशन कर रहे हो या रुद्र रूप में हो ऐसे चित्र को घर में लगाने से किसी भी तरह की बुरी सक्ति परवेश अशंबव हो जाता है दोस्तों ऐसा चित्र लगाने से घर में किसी भी बुरी ताकत या नकारात्मक सक्ती पूल कर भी परवेश नहीं करती है दोस्तों घर के मुख्य द्वाल पर काले घोडे की नाल, अंदर और बाहर दुरुगा यन्तर सक्ती तथा दक्षनव की द्वार पर हनुमानजे की तस्वीर अवश्य लगाएं दोस्तों इनका तस्वीर लगाने से आपको अवस्य ही लाब जरूर मिलेगा दोस्तों तो आजसा करते हैं कि हमारे द्वारा दे गई जानकरी आपके लिए लाबदा एक सिद्ध होगी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा धन्यवाद